आज के वीडियो में मैं आपके साथ जो है मेरा दिवाली का होम डेकोर का जो कुछ समान है जो मैंने खास दिवाली पूजा दिवाली में जो लक्षमी पूजा होती है या दिवाली के लिए जो भी हम डेकोरेटिव आइटल्स लाते हैं पूजा के लिए वो आज मैं आपके सा शेयर करने वाली हो तो अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं आपके साथ पूजा में जो भी सामान यूज होता है वो शेयर करने वाली हो तो अभी ये वीडियो स्टार्ट करते हैं तो ये मैंने पूजा थाली ली है जो कि बहुत ही ब्यूटिफुल सी है ये पूजा की थाली प कापी एसे lights or beautiful सा design और colorful चीजे की चीजे रही तो काफी अच्य लगता है तो यह beautiful सी colorful थाली है जो कि बहुत beautifully डिकोरेट किया है तो आप देख सकते हैं इसमें जो है पुझा भी लगे है then स्टोंज भी लगे हैं रेड और ग्रीन कलर के जो की काफी अच्छा लुक आ रहा है और गॉल्डन वक भी किया है और डायमेंड्स भी लगे हैं चोटे-चोटे तो इस थाली यह जो थाली है यह पूजा के लिए काफी परफेक्ट रहेगी थाली और काफी बड़ी भी है तो आपकी सारी चीजे इसमें आराम से आजाएगी तो दिखादू मैंने यह जो लक्ष्मी के पैर होते हैं यह भी लिए है जो हम लक्ष्मी पूजा में यूज करते हैं आप देख सकते हैं लक्ष्मी के पैर बहुत ब्यूटिफूल से इनको भी डेकोरेट कर गिया है और आप इसे जो है पीछे स्टिकर मिल जाएगा जिसे आप इसे स्टिक कर सकते हो आप अपने पूजा मंदीर में स्टिक कर सकते हो यह आप दोर के बाहर स्टिक कर सकते हो जहां पर भी आपको चाहिए आप वहापे इसे स्टिक कर सकते हो तो यह ब्यूटिफूल से लक्ष्मी के पै आप अपने पूजा मंदीर के सामने या पिर आप इसे किसी चीज को डेकोरेट करने के लिए भी आप इसे यूज कर सकते हो यह भी ब्यूटिफुल से कलर में है ब्लू, रेड, ग्रीन कलर में और इसमें भी नग लगे है जो कि काफी ऐसे ब्यूटिफुल लग रहे है अभी तो इस पे जब और लाइट गिरेगी तो यह और भी ऐसे काफी अच्छे से चमकता है यह मुझे बहुत ब्यूटिफुल लगी यह रंगोली तो यह मैंने पर्चेस किया है दैन लास्ट वाली जो चीज में आपके साथ श्यर करने वाली हूँ वह है तोरंड दीवाली जो है जैसे पॉम-पॉम्स भी लगे है इससे जो है काफी अच्छा लूक आया है इसमें और ब्यूटिफुल सा डिजाइन बना है इस तोरंड का आप देख सकते हो तो यह जो है ब्यूटिफुल सा तोरंड भी मैंने पर्चेस किया है सिमसे मैप से तो फ्रेंग्स थैंक्स पो वाचिंग मैं वीडियो